नमस्कार दोस्तों, जय श्री श्याम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिनका मुझे कमेंट आया है, बैंक वालों की सरासर लूट है, कम से कम सेम डे पर दो अटेम्प्ट करने के बाद ही पेनल्टी लगनी चाहिए। जब mutual fund वाले पेनल्टी नहीं लेते हैं तो बैंक वाले क्यों लेते हैं? सर का ये क्वेश्चन है और हो सकता है काफी निवेशक का जिनने ऑटो पे इनेबल कर रखा है उनका भी कुछ इस तरीके से क्वेश्चन हो। तो आज की वीडियो में कंप्लीट आपको पता चलेगा कि बैंक अगर आपसे चार्ज लेता है तो उसका क्या रीजन है, mutual fund अगर आपसे चार्ज नहीं लेता है तो वो क्यों नहीं लेता है। तो चलिए शुरू करते हैं, पूरा वीडियो वॉच करिए, बिल्कुल भी स्किप मत करिए। देखो क्या होता है, mutual fund में जब भी हम निवेश करते हैं, हम सिर्फ बात करेंगे SIP की, लमसम की नहीं। SIP क्या होती है, दो तरीके से होती है। एक होती है मैनुअली SIP जिसमें बैंक का कोई लेना देना नहीं होता, हम खुद से हमारी SIP पे करते हैं। दूसरा होता है ऑटो पे, जिसमें हम क्या करते हैं, बैंक को हमारा काम सौंपते हैं कि भैया हमारी जो SIP है, जैसे मैंने एक हजार रुपए की SIP करी है, अब मेरा जो भी बैंक है मैंने उसको बोल दिया, ठीक है, कि मेरी हजार रुपए की SIP है, मेरी ये डेट है, इस डेट को आपको आप मेरी SIP है वो पे करनी है, ठीक है। अब बैंक क्या करेगा, आपके बैंक में पैसा हो ये नहीं हो बैंक को मतलब नहीं है, बैंक तो अपना काम करेगा जब आपने एक बार उसको काम दे दिया। बिकॉज बैंक क्या है, एक सिस्टम है, एक कंप्यूटर सिस्टम है, वहां पे कोई बंदा नहीं बैठा हुआ है जो आपकी इंस्टॉलमेंट है वो पे कर रहा है। वहां पे सिस्टम में सब अपडेट रहता है, जैसी डेट लगती है, जैसे मान लीजिए तीन तारीख की आपने डेट सेलेक्ट कर रखी है, अब जैसे ही आपकी तीन तारीख की डेट लगेगी, जो सिस्टम में जैसे ही जो भी टाइमिंग रहेगा उस टाइमिंग के हिसाब से क्या होगा, आपका जो पैसा है वो mutual fund वाले सेक्शन में जमा हो जाएगा, आपके बैंक से कट जाएगा। लेकिन अगर आपके बैंक में नहीं होता है पैसा तो क्या होता है, बैंक पेनल्टी लगा देता है। अब ऐसा इसलिए होता है, पहले ये समझो कि mutual fund आपसे, mutual fund में क्या होता है, हम जिस भी फंड में निवेश करते हैं वो होती है हमारी AMC, जैसे HDFC small cap fund, तो जो HDFC है वो आपकी AMC हो गई, ठीक है। तो AMC आपसे किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लेती है। क्यों नहीं लेती है AMC आपसे किसी प्रकार का चार्ज इसलिए नहीं लेती है, अगर आपकी इंस्टॉलमेंट मिस हो जाती है, आप स्किप कर लेते हो या आप पे नहीं करते हो, तो इसलिए नहीं देती है बिकॉज AMC है ना, एक तरीके से आप अपना पैसा निवेश कर रहे हो mutual fund के माध्यम से, ठीक है। आप mutual fund के अंदर अपना पैसा निवेश कर रहे हो, आपका पैसा सीधे सीधे किसके पास जा रहा है, AMC के पास जा रहा है। अब नॉर्मल सी बात है, AMC से आपने कोई लोन तो ले नहीं रखा है, AMC का तो फायदा ही है। अगर आप मान लीजिए जितना भी निवेश कर रहे हो, आज आप मंथली एक हजार रुपए की SIP करा रहे हो, अगर हजार रुपए AMC के पास रेगुलर बेस पे हर मंथ जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं AMC का फायदा है, मार्केट में पैसा लगेगा तो कहीं ना कहीं इनकी भी इनकम होगी, ठीक है। इसलिए क्या है, ये एक इन्वेस्टमेंट है, इसलिए यहाँ पे AMC आपसे किसी भी रुपए तरीके का एक भी रुपए का चार्ज नहीं लेती है। लेकिन अगर आप बैंक की बात करें तो बैंक हमसे चार्ज इसलिए लेता है बिकॉज क्या होता है, बैंक को हमने बोला है कि भैया हमारी इंस्टॉलमेंट आपको पे करनी है, तो बैंक आपकी इंस्टॉलमेंट किसके माध्यम से पे करता है, ईसीएस के माध्यम से। आपने कभी किसी प्राइवेट सेक्टर से या गवर्नमेंट सेक्टर से लोन लिया हो तो आपने देखा होगा जब भी आपकी इंस्टॉलमेंट आपके बैंक से कटती है तो वो ईसीएस के माध्यम से कटती है। अगर आपके बैंक में पैसा नहीं होता है तो ईसीएस से वो हिट हो जाता है, ठीक है।
अब लोन डिपार्टमेंट में तो क्या होता है, एक महीने में तीन बार ईसीएस लगता है। अगर तीनों बार ईसीएस हिट हो जाता है तो तीन बार आपके बैंक से पेनल्टी कट जाती है, ठीक है। सभी बैंक की पेनल्टी अलग अलग रहती है, किसी की 500 रहती है, किसी की 200, 300, सभी बैंक की अलग अलग पेनल्टी रहती है। किसी की फोर नाइन, फोर नाइनटी पेनल्टी रहती है, सबकी अलग अलग रहती है, और किसी बैंक की 590 पेनल्टी रहती है। लेकिन क्या होता है, mutual fund वाले केस में सिर्फ एक ही एक ही बार ईसीएस लगता है। जो डेट आपने सेलेक्ट कर रखी है उस डेट को एक ईसीएस लगेगा। अगर उस डेट को आपके बैंक अकाउंट में पैसे नहीं हुआ तो यहाँ पे क्या होगा, आपका पैसा कटेगा नहीं, लेकिन आपका जो बैंक है उसमें चार्ज लग जाएगा ईसीएस का, जो भी चार्ज होगा ईसीएस हिट का। अब ईसीएस का चार्ज बैंक को क्यों लेता है? ईसीएस का चार्ज बैंक इसलिए लेता है बिकॉज क्या है, आपकी जो आप एसआईपी पे करते हो, आपने अपना काम दे दिया बैंक को, अब बैंक तो अपना काम करेगा। अब बैंक के लिए तो कोई ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, बैंक के लिए तो सिर्फ एक आप काम दे रहे हो। बैंक ने आपको एक सुविधा दी है कि आप ये सुविधा ले सकते हो, लेकिन आपने क्या करा, बैंक को वो काम दे दिया। अब नॉर्मल सी बात है, अगर बैंक आपके लिए कुछ काम कर रहा है तो वो अपना चार्ज भी लेगा। इसलिए क्या होगा, अगर इंस्टॉलमेंट आपकी हिट हो जाती है, ईसीएस हिट हो जाता है तो बैंक आपसे चार्ज ले लेता है। इसलिए क्या होता है, AMC तो कोई चार्ज नहीं लेगी, बिकॉज AMC क्या है, AMC के पास हमारा पैसा जा रहा है, एक ही इन्वेस्टमेंट है। लेकिन बैंक की नजर में ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, बैंक की नजर में हमने बैंक को कोई काम दिया है, वो काम बैंक हमारे लिए कर रहा है। अब नॉर्मल सी बात है, अगर आपके बैंक में पैसा नहीं होगा तो बैंक तो अपना काम करेगा और अपने काम करने की फीस लेगा। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जब भी आपके बैंक में पैसा नहीं होता, अगर ईसीएस हिट हो जाता है तो नॉर्मल सी बात है यहाँ पे बैंक ईसीएस के आपसे चार्ज लेगा ही लेगा। और आपका जो ये क्वेश्चन था कि बैंक को दो बार अटेम्प्ट देने चाहिए, तीसरी बार में होना चाहिए, वो ऐसा इसलिए नहीं हो सकता बिकॉज क्या है, यहाँ पे हमारी इंस्टॉलमेंट की डेट होती है, फिक्स होती है। जैसे आपने सिलेक्ट कर ली तीन तारीख, तो तीन तारीख को ही आपका ईसीएस लगेगा। अगर उस टाइम आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है तो ईसीएस हिट हो जाएगा। लेकिन हमारी जो क्या होती है, ईएमआई होती है, जैसे हम किसी बैंक से लोन लेते हैं या प्राइवेट सेक्टर से कहीं से भी लोन लेते हैं, तो हमारी जो फिक्स डेट होती है ईएमआई की, वो भी तीन पार्ट में डिवाइड रहती है। जैसे पहला आपका ड्यू डेट है, उसमें इंस्टॉलमेंट की ड्यू डेट है, उसमें अगर आपका ईसीएस हिट हो गया तो ईसीएस की पेनल्टी लग जाएगी। फिर वापस से सात दिन बाद आपका ईसीएस लगता है, वापस से अगर हिट हो जाता है तो दस से पंद्रह दिन बाद वापस से आपका ईसीएस लगता है। अगर mutual fund में भी ऐसा तीन तीन बार ईसीएस लग, लगाने लग गया ना बैंक, तो कहीं ना कहीं ऑटो पे खत्म ही हो जाएगा, आपके चार्ज इतने ज्यादा लगने लग जाएंगे। इसलिए अभी के टाइम में बिल्कुल सही कंसेप्ट है कि एक बार ड्यू डेट को पैसा नहीं है तो ईसीएस हिट हो जाएगा, तो बैंक आपसे पेनल्टी लेगा। तो आई होप आपके समझ में आ ही गया होगा कि किस तरीके का कंसेप्ट है और बैंक गलत कर रहा है या नहीं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।